केंद्रिय वित्तमंत्री निर्मला सीता रामन ने 2024-25 के बजट में खेती और उससे जुड़े कामों के लिए 1.52 लाग करोड रुपे के फंड का एलान किया इसमें रिसर्च, टिकाउ खेती को बढ़ावा देने, तिलहन और दालों के उत्पादन को बढ़ाने और खेती में तक्नीक के इस्तिमाल की बड़ी योजना बनाई गई है बजट भषण में सीता रामन ने घोशना की कि किसानों को जल्दी ही 32 शेत्रिय और बागवानी फसलों में 109 नई अच्छी उपस देने वाली किसमें मिलेंगी New 109 high-yielding and climate resilient varieties of 32 field and horticultural crops will be released for cultivation by farmers Natural Farming In the next two years, one crore farmers across the country will be initiated into natural farming supported by certification and branding Implementation will be through scientific institutions and willing gram panchayats 10,000 need-based bio-input resource centres will be established केंद्री क्रिशी मंत्री, सिवराज सिंग चोहान ने बजट की तारीफ की और कहा कि इसमें समाज के हर वर्ग, खासकर किसानों की ज़रतों का पूरा ख्याल रखा गया है प्रद्धान मंत्री जी को हिर्दय से धनिवाद देता हूं वित मंत्री जी को बधाई देता हूं ये बजट दोहजार सैंतालीस तक विक्षित भारत के निर्मान का बजट है एक बैब अफसाली गौर अफसाली संपन और सम्रुद और सक्तिसाली भारत के निर्मान का बजट है जिसमें समाज के हरवर्ग का ध्यान रखा गया है और विशेश कर किसान, किर्शी और ग्रामीन विकास के लिए ये बजट बरदान है वित्तमंत्री निर्मला सीतारामन ने तीन सालों में किसानों और उनकी भूमी को कवर करते हुए खेती में डिजिटल पब्लिक इंफ्रेस्ट्रक्चर यानि DPI को लागू करने की स्कीम के बारे में भी बताया आपके लिए अप्रश्चर यानिव जार्ट करने की स्थाख़। तकनीक से जोडने के फैसले का केंदरी कृष्यमंत्री ने स्वागत किया। विपक्ष को बजट बिल्कुल भी रास नहीं आया। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिले श्यादव ने कहा कि बजट में किसानों को MSP की गारिंटी देने का कोई अलान नहीं किया गया। अगर मंडिया नहीं बनाएंगे ये सरकार बताए कि यूपी में अगर एक भी मंडी बनाई हो तो जो मंडी नहीं होगी किस स्थान पर किसान ले जाए अपनी फसल की कीमत पाएगा। दिश्बर के कई किसान नेताओं ने भी बजट को अन्यदाताओं के लिए बड़ा जटका करार दिया। इस बजट में ना तो MSP ग्रेंटी कानू देंड बनाने के लिए कुछ बजट में है। किसान खेत मजदूर को करज माफी के लिए कुछ भी इसमें नहीं है। कि इसी के साथ मजदूरों को रजगार देने के लिए इसमें कुछ भी नहीं है और खेती को पूरी तरह अग्नोर कर दिया गया जो इस बजट में हम लोग मुझलीप पतिक्रिया दे रहे हैं। तो ये नकरात्मक बजट है, दिशाहीन बजट है, इसमें कोई भी खेती सेक्टर के लिए विजन नहीं है। पोईदी किन्दू, नमल ये वक्ट्योबर मास मावंबडे ते क्या निवड़ वुल्पाद नंबर्थी किन्दू, आँ समयेते राबरिंडे बीले इडिया उल्ला विर सागिजिरी मान दिप्पोल्क कर्षगर कानुन नदू, यंदो के आनकिलू, केंद्र सरकार राबर कर्ष्गरोड का अनिचेद काड़ित आवगन नियान। केंद्री वित्यमंत्री निर्मला सीता रामन के मताबिक बजट में किसानों का पूरा ख्याल रखा गया है। क्रिशी और उससे जुड़े शित्रों के लिए कुल फंडिंग पिछले बजट से 1.3 एक लाग करूड रुपे से भी ज्यादा है। अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।